So hey hello guys, welcome to Thetrackstart. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ा अपडेट लेके आ रखा हूँ। अगर आप चाहते हैं, अगर आप बनना चाहते हैं एज एन कोच, आपने अभी अपना डिप्लोमा कर लिया है और आप काफ़ी टाइम से sports authority of india में आप एज एन कोच की वैकेंसी का वेट कर रहे थे, तो आपके लिए बहुत ही बड़ा अपडेट रहने वाला है। तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा, आपके लिए जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, 214 पदों पे आपकी वैकेंसी का अपडेट आ रखा है। टोटल sports इसमें कितने रहने वाले, 26 sports आपके रहने वाले हैं। इसमें कंप्लीट डिटेल मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो आप सबसे पहले देख सकते हो मैं यहाँ पर sports authority of india की वेबसाइट पे हूँ। सो अगर आप जैसे कि ऐसे अपडेट लेना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हो, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए वीडियो आगे चलते बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की। तो ये नोटिफिकेशन पे आप देख सकते हो, यहाँ पे यहाँ पर sports authority of india का अपडेट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो है ये वैकेंसी की यानी कल 10 तारीख से आपका आ गया था 2024 में, लास्ट डेट वगैरह क्या रहेंगे सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको सिलेक्शन प्रोसेस बताऊंगा, इसमें आपकी total number of post and sports बताऊंगा। इसके बाद आपको एज लिमिट बताऊंगा कि किस पोस्ट के लिए कितनी आपकी एज लिमिट मांगी गई है। ओके, देन इसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन क्या क्या इसमें मांगी गया है और आपकी जॉब प्रोफाइल क्या रहने वाली है, यानी कि आप किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है आपका। टर्म एंड कंडीशन में मैं आपको बताऊंगा कि आपका ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेस है या फिर आप जो है यहाँ पर फुल टाइम होने वाला है। सो, इसके बाद आपको डॉक्यूमेंटेशन बताऊंगा कि आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, आपकी लास्ट डेट क्या रहने वाली है इस एप्लीकेशन की, कब तक आप फुलफिल कर सकते हो। देन आपको लास्ट में आपको पे स्केल बताऊंगा कि आपकी कितनी सैलरी रहेगी किस पोस्ट पे। ओके, सो यहाँ पर आप अगर आप इस नोटिफिकेशन को लेना चाहते हैं तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से डायरेक्टली जो है डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसी इसी तरीके के अगर आपको अपडेट चाहिए तो आप जो है वहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन दबाएंगे तो आपको वहाँ पर जो है लेटेस्ट अपडेट वहाँ पर मिल जाएंगे। ओके, सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे एप्लीकेशन है, पीडीएफ है, जो कि मैंने पीपीटी के फॉर्म में आपको समझा रहा हूँ। सो यहाँ पर आप देखोगे ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये आपकी, आप यानी ऑफलाइन नहीं रहने वाला है। सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नोटिस इन्वाइटिंग आपका यहाँ पर एप्लीकेशन है, इन्वाइटिंग एप्लीकेशन है। सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे कॉन्ट्रेक्चुअल बेस आपकी रहने वाली है और डेपुटेशन के लिए कुछ जो सीट्स हैं वो यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड की गई हैं। ओके, सिंपली आपका जो है यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्ट बेस रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो कॉन्ट्रैक्ट बेस आपका रहेगा टेन्योर। इसके बाद आपका कब तक रहेगा ये आगे वीडियो में बता दूंगा आपको। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं eligible candidate can apply online at, ये जो वेबसाइट है इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से सिंपली जाके आ, इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कब करोगे आप, तो जनवरी 15 से यानी 15 तारीख से आपका जो है शाम के 5 बजे, शाम के 5 बजे 15 जनवरी को आपको जो है अप्लाई पोर्टल खुल जाएगा एप्लीकेशन का। तो सिंपली आप वीडियो पे आना, डिस्क्रिप्शन खोलना और वहाँ पे आपको लिंक दिखेगा हाउ टू अप्लाई का या फिर अप्लाई ऑनलाइन, तो वहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली इसकी वेबसाइट पे आ जाओगे और वहाँ पे आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, ठीक है। देन ये कब तक रहेगा आपका, यहाँ पर आप देख सकते हो 30 जनवरी तक आपका रहेगा, यानी मुश्किल से आपके पास 15 दिन रहेंगे। 15 दिन में आप अप्लाई कर दीजिएगा इसको। इसके बाद आपका ये शाम के 5 बजे तक ही रहेगा, आपकी फी पेमेंट वगैरह जो भी रहेगा फॉर्म में, तो वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कौन कौन से sports की वैकेंसी आ रखी है यहाँ पर, तो ये आपको मैं बताने वाला हूँ। 26 sports की वैकेंसी आ रखी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो आर्चरी में, athletic, badminton, basketball, boxing, cycling, fencing, football, gymnastic वगैरह ये आपके रहने वाले हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर अगर हम बात करें एचपीसी का मतलब क्या है, जिसको नहीं पता, तो एचपीसी का मतलब हाई परफॉर्मेंस कोच। देखिए सबसे अगर आप एक ज्वाइन करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, उसमें एक हायरार्की होती है। तो अगर आप साई ज्वाइन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आते हैं असिस्टेंट कोच, जो कि न्यूली फ्रेश बंदे होते हैं, जिनको एक्सपीरियंस होता है एक दो साल का, या जिनको एक्सपीरियंस भी नहीं होता, डिप्लोमा कोर्स करके आते हैं। उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस आगे बढ़ती है, वो करते हैं एज एन कोच के लिए अप्लाई। देन कोच के बाद आते हैं सीनियर कोच, इसके बाद आते हैं हेड कोच, ठीक है, इसके बाद चीफ कोच वगैरह आते हैं। तो ये हायरार्की है, अगर आपको नहीं पता तो थोड़ा सा ये आपके तीन लेवल आपको पता चल गए। तो अगर मैं समझ के चलता हूँ अभी बिल्कुल आप बिगनर हैं, आपने अभी डिप्लोमा कोर्स करके आ रखा है, साल दो साल हुए हैं आपको, तो अगर आप आर्चरी में हैं तो आपके लिए चार पोस्ट है, एथलेटिक्स से हैं तो पंद्रह पोस्ट, क्योंकि वेरियस इसमें इवेंट होते हैं तो पंद्रह पोस्ट सबसे ज़्यादा इसी में रहती हैं, और रेसलिंग वगैरह में आई गई हैं इस बारी। इसके बाद अगर आप देखोगे बैडमिंटन में चार पोस्ट, मैं आपको जो है यहाँ पर ना ये नहीं बता रहा हूँ कि कोचेस की कितनी है, सीनियर कोचेस की कितनी है, आप प्लीज़ एक बार स्क्रीन पॉज करके देख लीजिएगा, क्योंकि अगर एक एक पोस्ट मैं आपको बताऊंगा, एक एक नंबर बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप एक बार प्लीज़ पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से, तो आप वहाँ पर देख सकते हैं। फेंसिंग में आप यहाँ पर देखोगे तो आपके लिए जो है दो पोस्ट आ रखी हैं असिस्टेंट कोच की, इसके बाद फुटबॉल में छः और आपकी जिम्नास्टिक में तीन। इसके बाद नेक्स्ट अगर आपके बाकी sports देखें तो हैंडबॉल, हॉकी हो गया, जूडो हो गया, kabaddi, karate, kayaking, kho kho, rowing आपके हो गया, शूटिंग हो गया, स्विमिंग हो गया, टेबल टेनिस हो गया, टाइक्वांडो हो गया, वॉलीबॉल यहाँ पर आपका हो गया, वेट लिफ्टिंग, रेसलिंग, यूशू। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी है दो सौ चौदह। इसमें से असिस्टेंट कोच की आप देख सकते हो यहाँ पर वैकेंसी साइड में है इधर, ये आप यहाँ पर देख लीजिएगा। ओके, सो असिस्टेंट कोच की टोटल है एक सौ सत्रह, तो काफ़ी है। आई आई होप इतना इनफ होगा। इनफ तो नहीं होना चाहिए वैसे, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा डिमांड है कोचेस की, लेकिन साल में जो है पहला जनवरी आपका ये देख सकते हो, जनवरी में आपका फर्स्ट ये sports authority of india की दो हज़ार चौबीस की पहली रिक्रूटमेंट है, तो आई होप इतना बहुत ही होगा। सो नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं कि मॉड्यूल क्या रहने वाला है, इसका मोड क्या रहने वाला है, ये आपको मैं बता चुका हूँ कि कॉन्ट्रैक्ट बेस रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये चीज़ है आपका, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेस है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट डेपुटेशन के थ्रू जो आएंगे बंदे, जैसे कि फोर्सेस से कुछ बंदे आते हैं, बहुत सारे कोचेस बन के आते हैं वहाँ से, तो उनके लिए कुछ सीट्स जो हैं वो अवेलेबल रहेंगे वहाँ पर। इसके बाद लास्ट आपका यहाँ पर डेट मैंने बता चुका हूँ कि आपके जो है यहाँ पर पोर्टल ये है, ये आपका खुल जाएगा, या फिर सिंपली आप गूगल पर सर्च करेंगे कि साई जॉब्स, तो वहाँ पर आपको लिंक दिख जाएगा। सो डेट आपकी कब है, स्टार्टिंग डेट आपको मैं बता चुका हूँ पंद्रह जनवरी है। इसके बाद आपको लास्ट डेट तीस जनवरी बता चुका हूँ। और यहाँ पर जो फोर्थ पॉइंट लिखा गया है, ये लिखा गया है हु कैन अप्लाई. सो कौन अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, जो भी कैंडिडेट इंडियन है प्लस जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है। इन सिंपल वर्ड्स मैं आपको समझा रहा हूँ, जिन्होंने भी डिप्लोमा कर रखा है वो सभी एलिजिबल हैं, चाहे आप फ्रेशर हो, आप एक्सपीरियंस हो, आपके पास डिप्लोमा कोर्स है तो आप इस असिस्टेंट कोच के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो असिस्टेंट कोच की आप यहाँ पर क्राइटेरिया देख सकते हो कि डिप्लोमा होना चाहिए या फिर equivalent in coaching from SAI या NSNIS Patiala या अनदर जो भी आपके एनी अदर रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे कि एल एन आई पी हो गया या फिर कोई अदर इंडियन या फॉरेन यूनिवर्सिटी जो कि रिकॉग्नाइज हो। सो वहाँ से अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इन sports कोचिंग तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा नहीं कर रखा है फिर भी आपके पास चांस है। ये सिर्फ उन हाईली ट्रेन athelete के लिए है जिन्होंने कि पार्टिसिपेट कर रखा है इन ओलंपिक, पैरालंपिक, इंटरनेशनल किसी भी गेम में अगर आपने पार्टिसिपेट कर रखा है तो एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर द्रोणाचार्य अवार्डी हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर देखें कि कोच की पोस्ट के लिए एंड सीनियर कोच की पोस्ट के लिए यहाँ पर कौन कौन एलिजिबल है। सिंपल डिप्लोमा यहाँ पर मांगा गया है, डिप्लोमा या फिर अगर आपने एल एन आई पी किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने कोचिंग कोर्स कर रखा है जो कि एक मान्यता प्राप्त ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें। या फिर अगर आपके पास मेडल है आपके पास, जैसे कि ओलंपिक में या फिर पैरालंपिक में आपके पास या वर्ल्ड चैंपियनशिप में आपके पास मेडल है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर दो बार अगर आपने पार्टिसिपेट कर रखा है ओलंपिक में तो आप एलिजिबल हैं कोच एंड सीनियर कोच के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं हाई परफॉर्मेंस कोच के लिए तो डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, वही सेम यहीं पे क्राइटेरिया, डिप्लोमा प्लस किसी भी फॉरेन यूनिवर्सिटी से अगर आपने कोचिंग एक्सपीरियंस ले रखा हाई परफॉर्मेंस कोचिंग में तो आपके पास एलिजिबल है। दो बार अगर आपने पार्टिसिपेट कर रखा ओलंपिक में या मेडल विनर हैं आप ओलंपिक किसी भी इंटरनेशनल गेम में आपने मेडल ले रखा है तो आप एलिजिबल हैं। द्रोणाचार्य अवार्डी हैं तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आई होप आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वाला जो है ये कॉलम है ये आपका पूरा क्लियर हो गया हो, आपका कोई डाउट नहीं है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ लीजिएगा, वहां पर मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं एक्सपीरियंस, देखिए असिस्टेंट कोच के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। बट यहाँ पर अगर आप देखोगे कोच के लिए अगर आप असिस्टेंट कोच नहीं बनना चाहते हैं, आप एज एन कोच ज्वाइन करना चाहते हैं साई को, तो यहाँ पर आपके लिए मांगा गया फाइव ईयर का एक्सपीरियंस। ये आप देख सकते हैं फाइव ईयर एक्सपीरियंस और डिप्लोमा, ठीक है। अगर आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस नहीं है तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस हो मिनिमम, और आपने जो है मेडल जीत रखा हो या पार्टिसिपेट कर रखा हो ओलंपिक इंटरनेशनल गेम में, तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर कोच के लिए यहाँ पर सात साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है प्लस डिप्लोमा। अगर सात साल का नहीं है तो दो साल का आपके पास डिप्लोमा, I am sorry, दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, प्लस आपने पार्टिसिपेट किया हो दो बार ओलंपिक में या फिर आप मेडल विनर हो। अगर आपके मेडल नहीं आए तो आपने पार्टिसिपेट किया होना चाहिए और आपके पास चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर कुछ भी नहीं है तो द्रोणाचार्य अवार्डी हैं। अगर आप आपने किसी ऐसे अच्छे एथलीट को ट्रेन कर रखा है कि जो इंटरनेशनल खेला हो या आपको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला, आपका नाम बहुत अच्छा हो sports फील्ड में, तो आपको ये द्रोणाचार्य अवार्ड ईजिली मिल जाएगा। अभी मिल रहे हैं, अभी छब्बीस तारीख को आपको पता ही है, अभी छब्बीस जनवरी के जैसे मिल रहे हैं अभी काफ़ी सारे sports पर्सन को। तो दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए प्लस द्रोणाचार्य अवार्ड होना चाहिए आप, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पर हाई परफॉर्मेंस कोच की, तो यहाँ पर पंद्रह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है हाई परफॉर्मेंस कोच के लिए, ओके। और आपने कोई भी यहाँ पर जो है डिप्लोमा कोर्स किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करते हैं फाइव ईयर का आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है, ओलंपिक में पार्टिसिपेट या फिर मेडल विनिंग होनी चाहिए, सेम वही है। आप यहाँ पर एक बार इसका स्क्रीन पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ओके। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करते हैं पे स्केल कि आपका पे स्केल कितना रहता है, सबसे इंपॉर्टेंट। तो देखिए हाई परफॉर्मेंस कोच के लिए आपका कितना रहने वाला है यहाँ पर पे स्केल, लेवल थ्री के हिसाब से आपका रहेगा, यानी कि आपके दो लाख बीस हज़ार के करीब आपके जो है यहाँ पर, अगर आप कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे रहते हैं तो आपकी इतनी सैलरी रहेगी। और यहाँ पर अगर आप डेपुटेशन के थ्रू आते हैं तो एक लाख तेईस हज़ार के करीब आपकी यहाँ पर स्टार्टिंग सैलरी रहेगी, जो कि दो लाख पंद्रह हज़ार तक जा सकती है। सीनियर कोच के लिए लेवल इलेवन के हिसाब से आपकी सैलरी रहने वाली है, यानी कि अगर मैं यहाँ पर डेपुटेशन की बात नहीं करूँगा, डेपुटेशन वालों को अपना पता रहता है कितनी उनकी सैलरी रहेगी। यहाँ पर सिर्फ उन बंदों के लिए यहाँ पर बताऊंगा जो कि अभी अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं साई में एज ए कोच काम करना चाहते हैं आप, तो ये आपके लिए वीडियो रहने वाली है दोस्त। तो सिंपली आप अगर सीनियर कोच लगते हैं तो दो लाख पच्चीस हज़ार के करीब आपकी सैलरी रहती है। अगर आप जो है एज अ कोच लगते हैं तो लाख रुपए आपकी सैलरी होती है, वन लाख फाइव थाउजेंड के करीब। अगर आप असिस्टेंट कोच रहते हैं तो अच्छी सैलरी है, पचास हज़ार तीन सौ रुपये के करीब आपकी सैलरी रहेगी और जो कि आपका ईयरली बढ़ती रहेगी। आपकी परफॉर्मेंस देखी जाती है बेसिकली साई में, अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं तो हो सकता है कि आपको ये फुल टाइम के लिए भी यहाँ पर आपको इन्वाइट करें, ठीक है। तो आप अगर वहाँ पे ज्वाइन करते हैं तो आप प्लीज़ अपना जो है परफॉर्मेंस अच्छा दीजिएगा ताकि आपके जो है वहाँ पर परमानेंट जॉब हो जाए। आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है हर साल रिन्यू हो रहा होता रहेगा, ये आपको मैं स्टार्टिंग में बता दूँ। एज क्राइटेरिया अगर हम देखें तो देखें यहाँ पर लास्ट डेट ऑफ सबमिशन, यहाँ पर आप देख सकते हो submission of the application is as following. देखिए आप यहाँ पर अगर आप हाई परफॉर्मेंस कोच की अगर आप एज देखें तो सिक्सटी ईयर से ज़्यादा होनी चाहिए, और अगर सीनियर कोच पचास साल, इसके बाद कोचेज जो होते हैं इनकी forty five years and assistant coach at least forty years का होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पर ये एज आप देख सकते हो, क्राइटेरिया रहने वाला है। इसके बाद आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हो गए। कॉन्ट्रैक्ट पीरियड मैं आपको बता चुका हूँ कि एक साल का रहने वाला है। देखिए यहाँ पर आप कॉन्ट्रैक्ट पीरियड आप देख सकते हो। असिस्टेंट कोच का जो आपका रहने वाला है वो आपका पीरियड रहेगा वन ईयर का। इसके बाद मैक्सिमम आपका जो एक्सटेंड हो जाएगा वो आठ साल के लिए हो जाएगा आपका, ठीक है। आठ साल के लिए यानी आपका सॉरी एक्सटेंशन हो जाएगा आठ साल के बाद। इसके बाद अगर आपका परफॉर्मेंस और अच्छी रहती है तो वो मे बी परमानेंट कर दें आपको, कि जो भी आपका रिटायरमेंट का अगर होता तब तक तो। इसके बाद अगर हम देखें coach, senior coach and high performance, तीनों का एक साथ दे रखे हैं, इनका भी वन ईयर का पीरियड रहेगा। आप आठ साल के लिए जो है इसको मैक्सिमम एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है, या फिर आपके रिटायरमेंट के हिसाब से ये आपको बता देंगे। वो आप अगर ज्वाइन करोगे तो आपको वहाँ पर सारे डाउट आपके क्लियर हो जाते हैं। इसके बाद अगर आपका कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे जो है बता दीजिएगा, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट मन में नहीं रहना चाहिए, आप प्लीज़ अप्लाई कर लीजिएगा। देखिए मैं आप कैसे अप्लाई करेंगे ये मैं आपको बताता हूँ हाउ टू अप्लाई में। देखिए सिंपली ये वेबसाइट है, आप अगर सर्च करेंगे गूगल पे जाएंगे, साई जॉब्स लिखेंगे ना आप यहाँ पर, ये देख सकते हो आप, ये साई जॉब्स अगर आप लिखते हो सो ये वेबसाइट है, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ पे जाकर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। कब अप्लाई कर रहे हैं ये आप मैं बता चुका हूँ, पाँच पाँच बजे जनवरी पंद्रह को आपका आएगा ऑनवर्ड, और इसके बाद आपकी लास्ट डेट रहने वाली है तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस रात के शाम के पाँच बजे तक। तो ये आपका टाइम है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, और, और भी अगर आप अपडेट्स आते हैं तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर आपको सबसे पहले मेरे अपडेट्स मिल जाएंगे। तो thank you so much for watching and all the best guys.